Hello friends, मेरा नाम है Balram, welcome to my channel. और इस वीडियो में हम बात करेंगे star Vortex या फिर जिसे आप spiral Star Trail फोटोज़ भी बोल सकते हो, कुछ ऐसे फोटोज़ के बारे में। और आपने Instagram में फिर इंटरनेट पर ऐसे फोटोज़ कभी ना कभी ज़रूर देखे होंगे। अब इन फोटोज़ की खासियत होता है कि यहाँ पर star Trail का जो रोटेशन है वो बहुत ही ज़्यादा रहता है। जनरली अर्थ इतना ज़्यादा रोटेशन कभी नहीं मारता है, तो आपको इतना ज़्यादा रोटेशन वाला star Trail कभी नहीं मिल सकता है। साथ ही साथ इसको बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेटली बनाया जाता है। आप इस फोटो को देख सकते हो, यहाँ पर पेड़ को बिल्कुल ही बीच पर रखकर चारों तरफ स्टार्स का रोटेशन आपको देखने को मिलेगा। तो आप सोचते होंगे कि ये शॉट बहुत ही ज़्यादा कैलकुलेटेड है, काफ़ी टाइम लगाकर इस शॉट को बनाया गया है, लेकिन एक्चुअल में इसके पीछे काम करता है star Vortex एडिटिंग, जो कि फोटोशॉप के अंदर किया जाता है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको यही एडिटिंग करके दिखाने वाला हूं, जो कि आपके एक नॉर्मल मिल्की वे Photography को कुछ इस तरीके की बहुत ज़्यादा यूनिक star Trail में कन्वर्ट कर सकता है। तो फोटोशॉप के अंदर चलते हैं और देखते हैं किस तरीके से star Vortex एडिटिंग किया जाता है। अब ये एडिटिंग मैं आपको फोटोशॉप सीसी के अंदर दिखाने वाला हूँ, लेकिन आप अपने फोटोशॉप सी एस सिक्स के अंदर भी ये एडिटिंग कर सकते हो। तो सबसे पहले हम अपने फोटोशॉप को ओपन कर लेंगे और उसके अंदर अपने मिल्की वे फोटो को ओपन कर लेंगे। अभी अगर आपको मिल्की वे Photography कैप्चर करना नहीं आता है तो इसके ऊपर मेरा एक सेपरेट tutorial है, जिसका लिंक मैं ऊपर आई बटन पर दे दूंगा, तो आप उस वीडियो को देख लेना। उसके बाद आप अपने मिल्की वे फोटो को ओपन कर लीजिए। फोटो ओपन हो जाने के बाद सबसे पहला काम जो आपको करना है कि आपकी फ़ोटो का जो स्काई वाला पार्ट है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है कोई भी एक सिलेक्शन टूल को इस्तेमाल करते हुए। तो मैं यहाँ पर क्विक सिलेक्शन टूल को इस्तेमाल करते हुए अपने फ़ोटो की जो स्टार वाला एरिया है यानी कि जो स्काई है इसको मैं सिलेक्ट कर लूँगा। अभी ये जो सिलेक्शन है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप जितना परफेक्टली सिलेक्ट करेंगे आपका फ़ोटो उतना ही परफेक्ट बनेगा। मैंने दो दिन पहले ही अपने Instagram और फेसबुक के ऊपर star Vortex के एक फ़ोटो डाले थे। उस फोटो में मैंने सिलेक्शन बहुत ही रफली करे थे, जिसके वजह से फ़ोटो ऐसा दिख रहा था जैसे कि मैंने ऊपर का जो Vortex वाला एरिया है उसको कहीं पर से डाउनलोड करके फ़ोटो के ऊपर चिपका दिया है। तो काफ़ी सारे लोगों ने वहाँ पर कमेंट भी करे थे। तो जितने अच्छे तरीके से आप अपनी फ़ोटो की स्काई को सिलेक्ट करेंगे आपका फ़ोटो उतना ही परफेक्ट बनेगा। तो ये मेरा सिलेक्शन बन चुका है। अभी आपका सिलेक्शन हो जाने के बाद आप सिंपली यहाँ पर राइट क्लिक करिए और यहाँ पर लेयर विया कॉपी पर क्लिक करके ये जो सिलेक्शन एरिया है उसका एक कॉपी लेयर आप यहाँ पर बना लीजिए। अब जैसे ही लेयर का कॉपी बन जाता है मैं यहाँ पर मूव टूल को सिलेक्ट कर लूँगा। अब उसके बाद हमें एक्शन पैनल को एक्सेस करना है, जो कि आप विंडोज़ के अंदर जाकर एक्शन के अंदर जा सकते हो या फिर आप ऑल्ट एफ नाइन भी प्रेस कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर एक्शन के अंदर जाता हूँ और यहाँ पर जैसे ही मैं इसके अंदर आता हूँ यहाँ पर मेरा एक्शन पैनल ओपन हो जाता है। अभी हमें यहाँ पर एक नया एक्शन क्रिएट करना होगा, जो कि मैं इस डॉट पर क्लिक करते हुए यहाँ पर न्यू एक्शन के अंदर जाकर अपना एक नया एक्शन क्रिएट कर लूँगा और इसको मैं रीनेम कर दूंगा।
रीनेम हो जाने के बाद मैं सिंपली रिकॉर्ड के ऊपर क्लिक करूंगा और ये मेरा एक नया एक्शन बनकर रिकॉर्ड होना शुरू हो चुका है। अभी इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो अपना लेयर है इसका एक कॉपी बना लेंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर कंट्रोल टी प्रेस करेंगे, यानी कि ये जो ट्रांसफॉर्म वाला सेटिंग है इसको हम एक्सेस कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको ये जो क्रॉसियर दिख रहा होगा इसको आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इस क्रॉसियर को आप जहां पर रखेंगे आपकी वोर्टेक्स का मिड पॉइंट वहीं पर बनेगा। तो मैं सिंपली इस ब्राइट स्टार के ऊपर इस क्रॉसियर को रख दूंगा तो मेरा जो वोर्टेक्स बनेगा उसका मिड पॉइंट ये ब्राइट स्टार बनेगा। अब उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स में थोड़ा चेंजेस करने हैं। यहाँ पर आपको हाइट एंड वाइट जो आपको दिखाई देगा उसको आपको कम करना है, लगभग 99.50, मतलब कि 0.5% ही आपको कम करना है, उससे ज़्यादा कम नहीं करना है। और उसके बाद आपकी फ़ोटो का जो रोटेशन है उसको आपको 0.01 देना है, उससे ज़्यादा आप ना दें तो ही बेहतर होगा। उसके बाद आप सिंपली यहाँ पर से इस राइट पर क्लिक करके इसको अप्लाई कर दीजिए। अब फ्री ट्रांसफॉर्म अप्लाई हो जाने के बाद आपको यहाँ पर जो ब्लेंडिंग ऑप्शन दिखाई देगा उसको आपको कर लेना है लाइटन। और उसके बाद यहाँ पर आपका जो एक्शन पैनल पर रिकॉर्डिंग चल रहा था उसको आपको स्टॉप कर देना है और फिर आपने जो एक्शन बनाए थे आपको सिंपली उसको सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर से इसको प्ले कर देना है। अब यहाँ पर आप इस एक्शन को जितनी बार प्ले करेंगे उतना ज़्यादा लंबा ट्रेल आपका बनेगा। यहाँ पर मेरा कंप्यूटर के अंदर स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू है तो मेरा कंप्यूटर थोड़ा लैग कर रहा है, तो मैं इसको लगभग 40 से 50 बार अप्लाई करने के बाद आपको फाइनल फोटो दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे जैसे मैं इस एक्शन को अप्लाई कर रहा हूँ यानी कि प्ले कर रहा हूँ, मेरे फोटो में एक वोर्टेक्स बनता जा रहा है और इसको आप जितना ज़्यादा अप्लाई करेंगे उतना लंबा ट्रेल आपको देखने को मिलेगा। तो ये आप देख सकते हो मैंने इस एक्शन को 40 बार अप्लाई कर दिए हैं और आपको फ़ोटो में एक बहुत ही कमाल का वोर्टेक्स देखने को मिलेगा। और मैंने क्रॉसियर को इस ब्राइट स्टार के ऊपर पॉइंट करे थे तो वोर्टेक्स का जो मिड पॉइंट है उस ब्राइट स्टार के ऊपर बना है और दिखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का दिख रहा है। अभी आप इस एक्शन पैनल को यहाँ पर से बंद कर सकते हो और अपने फ़ोटो को यहाँ पर से सेव कर सकते हो। अब ये star Vortex फोटोज़ दिखने में तो बहुत ही अच्छा लगता है, लेकिन ये एक एडिटेड फोटो है, ये एक नेचुरल फोटो नहीं है। तो कोई भी Photography कॉन्टेस्ट या फिर कंपटीशन पर ये फोटोज़ आपके एक्सेप्ट नहीं होंगे। लेकिन इस फोटोज़ को आप अपने Instagram, फेसबुक या फिर अपने सोशल मीडिया के साथ साथ स्टॉक Photography में अपलोड कर सकते हो और ये फोटोज़ दिखने में बहुत ही ज़्यादा कमाल का लगता है। तो I hope ये जो tutorial है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये tutorial पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो पर। Thanks for watching.